Hello friends, Tax Faling School इस वीडियो में आपका स्वागा है, दोस्तो इस वीडियो में बहुत ही important topic पर हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे important transaction के बारे में बात करेंगे जो की report किये जाते हैं income tax department को अगर आप वो transaction करते हैं तो उसकी सूचना income tax department को मिल जाती है और income tax department आपसे सवाल जवाब कर सकता है तो जो important 10 transaction है उसको हम इस वीडियो में discuss करेंगे उसके अलावा अगले वीडियो में हम यह भी देखेंगे कि अगर इस तरीके के transaction report किये जाते हैं तो उसको हम कैसे track कर सकते हैं अगर कोई सवाल जवाब हमसे किया जाता है तो उसका reply कैसे दिया जा सकता है कहां पर हमें पता चलता है कि हाँ हमें notice भेजा गया है query भेजा गया सब कुछ online होता है तो अगले वीडियो में वो भी हम discuss करेंगे दोस्तो आगे बढ़े इससे पहले मैं आपसे request करूँ हूँ कि आप माय चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस चैनल पर income tax और PF से related बहुत सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे और future में upload भी होंगे वीडियो अच्छा लगे तो like जरूर करिएगा अब दोस्तो जल्दी से आगे बढ़ते हो सबसे पहला transaction क्या है उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करते हैं अगर एक या एक से ज़्यादा saving account में पूरे साल भर में आपने अगर 10 लाक या उससे ज़्यादा का amount cash deposit किया हुआ है तब आपके transaction report किये जा सकते हैं income tax department को ध्यान देना है या पर हम 10 लाक लमसम की बात नहीं कर रहे हैं aggregate की बात कर रहे हैं मतलब पूरे साल भर में भले ही आपने एक एक लाक करके deposit किया हो cash या 50-50 हजार करके deposit किया हो cash तो total अगर 10 लाक या उससे जाता है पूरे financial year में तब आपके transaction report किये जा सकते हैं income tax department को उसके अलावा अगर आप cash deposit करते हैं या cash withdrawal करते हैं 50 लाक या उससे जादा तो यहाँ पर भी लमसम की बात नहीं की जारी है aggregate मतलब पूरे साल भर में आप अगर 50 लाक का cash deposit करते हैं या cash withdrawal करते हैं एक या एक से जादा current account में तो आपके transaction income tax department को report किये जा सकते हैं अब report कौन करता है bank करता है saving account अगर आपका post office में है तो post office कर सकता है तो इस तरीके से जो भी entity जहाँ पर आप deposit कर रहे हैं वो report कर सकता है income tax department को अब एक दूसरा और rule हम यहाँ पर बता देते हैं अगर आप deposit कर रहे है aggregate of 10 lakh और more मतलब पूरे financial year में आप 10 lakh या उससे जादा का amount deposit कर रहे हैं हम यहाँ पर cash deposit की बात नहीं कर रहे हैं आप किसी भी तरीके से अगर deposit करते हैं 10 lakh या उससे जादा का कोई भी amount पूरे साल भर मे एक या एक से जादा time deposit में आप time deposit accounts क्या होते हैं जिसे FD account हो गया RD account हो गया या दूसरे saving account जो होते हैं जहाँ पर आप एक fix समय के लिए पैसा deposit करते हैं तो भी आपके जो transaction है वो income tax department को report किये जा सकते हैं उसके बाद दोस्तों ध्यान दीजिएगा अगर आप cash payment करते हैं 10 lakh या उससे ज्यादा का amount एक financial year में किसलिए डीडी बनाने के लिए या pay order बनाने के लिए प्रिपेड इंस्ट्रूमेंट बनाने के लिए अगर आप cash payment का इस्तमाल करते हैं तब भी आपके transaction income tax department को report किये जा सकते हैं अगर आप hotel में 20,000 से ज्यादा का expenditure करते हैं तो भी आपके transaction report किये जा सकते हैं income tax department को अगर LIC life insurance policy आप ले रहे हैं 50,000 से ज्यादा का, यह health insurance policy आप ले रहہे हैं 20,000 से ज्यादा का, तो भी आपके transaction report किये जा सकते हैं income tax department को credit card bill अगर आप पे करते हैं और cash payment आपका एक लाग से ज़्यादा होता है तब भी आपका transaction income tax department को report किया जा सकता है पूरे साल भर में अगर आप एक लाग से ज़्यादा का cash payment करते हैं अपना credit card bill पे करने के लिए तो उसके अलावा अगर आपका total payment भले वो cash वाला हो, account transfer हो या दूसरे किसी भी method से आप payment करने हैं credit card का bill और वो total amount 10 लाग से ज़्यादा चले जाता है financial year में तो भी आपके जो transaction है वो report किये जा सकते है income tax department को, अगर आप investment करते हैं share में, debenture में, bonds में या mutual funds में और वो total amount पूरे साल भर में 10 लाग से ज़्यादा हो जाता है तो भी आपके transaction income tax department में report किये जा सकते हैं अब ध्यान दे रहा है यहाँ पर हम बोलना है कि report किया जा सकता है तो मैं फिर से बताना चाहूँगा report कौन करता है bank हो गया या कोई financial institution हो गया जिसके साथ आप transaction करते हैं वो report करने वाला है उसके बाद आप अगर purchase कर रहे हैं या sell क कर रहे हैं immowable property तो 30 लाग से ज्यादा का amount अगर हो तो उस case में भी आपका transaction report किया जा सकता है income tax department को foreign currency आप खरीदते हैं 10 लाग से ज्यादा का अगर एक financial year में तो भी आपके transaction report किये जा सकते हो सकता है foreign country में जा रहे हैं तो वहाँ पर आपको foreign currency की जरूरत पड़े और आप purchase करते हैं foreign currency और वो total amount 10 लाग से ज्यादा हो तो income tax department को इसकी खबर दी जाती है उसके अलावा electricity consumption मतब electricity bill आपका total amount एक लाग से ज्यादा आ रहा है पूरे financial year में तो भी आपका transaction report किया जाता है income tax department को और इसके लिए तो अब आपको ITR भी file करना पड़ता है जैसे कि आप पिछ पिछले साल से जब income tax return file करने जाते हैं तो starting में ही आपसे पूछा जाता है कि क्या आपका electricity consumption एक लाग से ज्यादा है पूरे financial year में अगर होता है तो कंपल सरी हमें ITR file करना पड़ता है उसके अलावा कुछ और transaction है जैसे कि आप jewelry purchase कर रहे है high value painting purchase कर रहे है कोई महगी painting है ornament है या high donation आप दे रहे हैं ज्यादा पैसे का तो ऐसे cases में भी हो सकता आपके transaction income tax department को सूचित किये जाए अब जब ये transaction report किये जाएंगे income tax department को तो वो हमें कैसे पता चलेगा कहां पर दिखाई देगा अगर income tax department इससे related कोई query आप से पूछता है तो वो कहां पर दिखाई देगा जल्दी से मैं आपको उसका डेमो भी दीखा देता हूँ